दिल्ली विश्वविद्यालय DU के Ramjas College विवाद मामले में Gurmehar kaur के समर्थन में उतरने वालों में जावेद अख्तर और नसीरुद्दीन शाह के बाद अब नया नाम JNU के छात्र नेता Umar Khalid का जुड़ा है। क्रिकेटर Virender Sehwag के ट्वीट की निंदा करते हुए खालिद ने कहा कि Sehwag Board of Cricket Control for India BCCI का प्रतिनिधित्व करते हैं, भारत का नहीं। ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट गुरमेहर के समर्थन में लिखी गई अपनी फेसबुक पोस्ट में उमर ने कहा कि सहवाग बीसीसीआई के लिए खेलते हैं, वह भारत का प्रतिनिधित्व नहीं करते। मंगलवार को दिल्ली विश्वविद्यालय में जो हजारों छात्र और शिक्षक प्रदर्शन के लिए सड़कों पर उतरे, वे भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं। वे एक नए भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं जिसकी परिकल्पना समानता, न्याय और आज़ादी पर आधारित है। गौरतलब है कि करगिल जंग के बाद आतंकी हमले में शहीद हुए मनदीप सिंह की बेटी और DU स्टूडेंट Gurmehar kaur ने रामजस विवाद के बाद एबीवीपी के खिलाफ ऑनलाइन अभियान शुरू किया था। इसके बाद क्रिकेटर Virender Sehwag ने Gurmehar kaur की ही एक पुरानी viral फोटो की तर्ज पर हाथ में पोस्टर लेकर एक तस्वीर के साथ ट्वीट किया कि दो तिहरे शतक उन्होंने नहीं मारे बल्कि उनके बल्ले ने मारे। दरअसल यह सारा विवाद Ramjas College के कल्चर of प्रोटेस्ट्स नाम के दो दिवसीय कार्यक्रम में JNU के छात्र नेता और रिसर्च स्कॉलर Umar Khalid और शेहला राशिद को मिले निमंत्रण से शुरू हुआ था। शेहला राशिद जहां JNU छात्र संघ की पूर्व उपाध्यक्ष रही हैं, वहीं Umar Khalid उन पांच स्टूडेंट्स में से एक हैं जिन पर पिछले साल राजद्रोह का केस दर्ज हुआ था। एबीवीपी ने इनको बुलाए जाने का विरोध किया तो कॉलेज प्रशासन ने इनका निमंत्रण रद्द कर दिया। बीते बुधवार को निमंत्रण रद्द किए जाने के खिलाफ वामपंथी छात्र संगठनों के विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, सबसे जरूरी बात, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को अभी दबाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।